आज मैं बनाने वाली हूँ घर पर एक organic fertilizer. इस fertilizer का इस्तेमाल मैं हर एक महीने में करती हूँ और देखिए मेरे Terrace Garden में लगे हुए पौधों में कितनी ज़्यादा सब्जियाँ लगी हुई है और ये बड़े आसानी से घर पर फ्री में तैयार हो जाता है। तो मेरा नाम है उर्मिला और आपका स्वागत है हमारे YouTube channel village terrace garden में। अगर आप पहली बार हमारे वीडियो देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी लाइक करें। तो इस fertilizer को बनाने के लिए आपको चाहिए होगा छाछ। तो छाछ बड़े आसानी से आपको घर पर ही मिल जाएगा। तो इसका fertilizer बनाने सीधे आपको छाछ को पौधों में नहीं डालना है। अगर आप डायरेक्ट छाछ को पौधों में डाल देंगे तो आपका पौधा ख़राब हो जाएगा। इसीलिए इसे, इससे खाद बनाने के लिए हमें चाहिए एक लीटर छाछ। एक लीटर छाछ में आप दो लीटर पानी को मिलाकर इसे अच्छी तरह से पानी में मिला लीजिए। जितनी मात्रा में आप छाछ ले रहे हैं उस उतनी दुगनी मात्रा में हमें इसमें पानी मिलाना है। और इस तरह हमारा ये fertilizer बन गया है। इसका इस्तेमाल मैं अपने गार्डन में लगे सभी पौधों में करती हूँ, फूल वाले पौधों में भी, और बैगन, मिर्च, टमाटर, लौकी सभी प्रकार के पौधे जो भी मेरे Terrace Garden में लगे हुए हैं उनमें मैं इस fertilizer का यूज करती हूँ। पौधों पर स्प्रे करने के लिए आप छाछ का भी स्प्रे बना सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए एक लीटर पानी में आपको थोड़ा सा छाछ मिलाना है, ज़्यादा मात्रा में आप छाछ को ना मिलाएं। तो इस तरह मैंने इस बोतल में इस छाछ को डाल दिया है। और इसका इस्तेमाल आप अगर मिर्च के पौधों पे करेंगे तो मिर्च में जो पत्तियां सुखड़ जाती हैं वो वाली बीमारी आपके मिर्च के पौधों पर नहीं होगी। आप इसी तरह सभी पौधे पर स्प्रे कर सकते हैं जिससे कोई भी बीमारी वगैरह हमारे पौधों पर नहीं लगेगी। मैं इसका इस्तेमाल हर महीने करती हूँ, महीने में एक बार करती हूँ। इसके इस्तेमाल से मेरे Terrace Garden में जो भी पौधे लग रहे हैं उनमें ढेर सारी सब्जियाँ लग रही है। यहाँ पर देखिए ये फूल गोभी बन रही है, वो कितनी अच्छी और देखने में अच्छी लग रही है। और पत्ता गोभी और टमाटर में देखिए इसका इस्तेमाल करने से कितने सारे फूल आ रहे हैं। आप भी इस तरह से फ्री में घर की छत पर ढेर सारी सब्जियां उगा सकते हैं। तो उम्मीद है आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार और वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।